फ्रेंड्स, आज मैं आपको vacuum cleaner सही करके बताऊंगा। इसमें दिक्कत ये आ रही थी कि इसमें जो vacuum cleaner है उसकी पीसीबी में आगे तक सप्लाई आ रही थी, लेकिन मोटर के अंदर फॉल्ट है। हमने पूरा इसको चेक किया था और उसके बाद हमको इसमें मोटर में फॉल्ट मिला है। मैं इसको प्रैक्टिकली आपको सही करके बताऊंगा। आपको ये वीडियो पूरा देखना है, ध्यान से देखना है, तभी जाकर आपको समझ में आएगा कि किस तरीके से हम इसको खोलेंगे, किस तरीके से इसकी वायरिंग होती है और कहाँ से हमें क्या खराबी इसके अंदर मिली है। कभी हो सकता है आपको भी अपना vacuum cleaner खोलना पड़ जाए, तो आप इस वीडियो को पूरा देखें, ध्यान से देखें। मैं पूरा प्रैक्टिकल करके आपको बताऊंगा और इसको सही भी हम करेंगे। इसके लिए आपको ये वीडियो पूरा देखना है, ध्यान से देखना है। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और साथ साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल पर भी क्लिक करें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक तुरंत पहुंच पाए और आपसे कोई भी यूजफुल जानकारी मिस ना हो। तो दोस्तों, मेरा नाम है समय और आप देख रहे हैं हमारा youtube channel Technical samay। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं वीडियो।
तो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं ये हम vacuum cleaner है हमारे पास और हमने इसको खोल रखा है और इसमें दिक्कत ये आ रही है कि इसकी पीसीबी वगैरह सही है, लेकिन ये ऑन नहीं हो रहा है, ना ही इसमें कोई मतलब ये बोल रहा है जैसे हम सीरी से चेक कर रहे हैं उस तरीके से। इसकी पीसीबी में लाइट आ रही है, हमने ये खोल दिया है। और फ्रेंड्स, हम आगे जब पैक करेंगे आपको बता देंगे किस तरीके से खुलता है। तो आप यहाँ देखें, हमको क्या है इसकी मोटर खोलनी है तो उसके लिए ये पेच हैं इसके साइड में, ये पेच सारे खोलने होंगे। और उसके बाद इस तरीके से यहाँ पर कुछ पेच हैं, तो इस तरीके से आप इसको ऊपर उठाएंगे तो ये इस तरीके से अलग हट जाएगा। और अलग हटने के बाद आपको क्या करना है कि इसके बाद भी इसमें चार पेच हैं, ये पेच आपको खोलने हैं। और इसके अंदर आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी सारा कचरा जमा हुआ है। जब आप इसको खोलते हैं तो कचरे को ज़रूर साफ़ करें, जिससे ये वैक्यूम अच्छी बनाएगा। तो यहाँ पे पेच हैं और कुछ लॉक्स हैं, इनको हम हटा लेंगे। और उसके बाद जब सारे पेच हमारे खुल जाएंगे तो इसके ढक्कन के दो पार्ट हो जाएंगे, फिर अंदर मोटर हमको देखने को मिलेगी। तो आप यहाँ देख सकते हैं एक लॉक ये लग रहा है, इसको हम हटा लेंगे। और इसके बाद जब हम इसको हटाएंगे बाहर, आप देखें तो यहाँ पर ये इसके दो पार्ट हो गए हैं, ये मोटर अलग हो गई हमारी। तो यहाँ पर हम चेक करेंगे मोटर को यहाँ पर डायरेक्ट। तो यहाँ पर जब हमने चेक किया तो यहाँ पर भी मोटर नहीं बोल रही है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसके कार्बन चेक करते हैं। <clears throat> तो आप यहाँ देखें, हमें जलने करने का कुछ भी निशान नहीं दे दिखाई दे रहा इसमें। और जब ये बंद हुआ था तो इसमें ना कोई स्पार्किंग थी, ना कोई स्मेल आई थी। तो यहाँ पर हम इसके कार्बन चेक करें तो कार्बन पूरे बराबर हैं और सही हैं कार्बन एकदम इसके। तो अब हम क्या करेंगे, इसको चेक करने की कोशिश करते हैं कहाँ से हमको ये दिक्कत मिल रही है। तो जब हमें काफ़ी हमने जब इसको चेक किया तो इसके दोनों साइड से कार्बन हमने निकाले और चेक किए, कार्बन बिल्कुल ओके थे। और इसका आर्मेचर वाला सिस्टम बोल रहा था, लेकिन फील्ड वाला सिस्टम है वो नहीं बोल रहा था। जब हमने इसको और ज़्यादा चेक किया तो फिर हमें देखने को कुछ मिलता है यहाँ पर, क्या है कि हम कार्बन को वापस लगा देंगे।
और क्योंकि कार्बन का काम हमारा जो है वो नहीं है, इसमें कोई और दिक्कत है। तो कार्बन हमने वापस इसके पैक कर दिए हैं और इसके अंदर जो काफ़ी सारी गंदगी जमी हुई थी वो हमने इसकी निकाल दी है। और जब हमें फॉल्ट इसका पता चला तो इसके फील्ड में फॉल्ट था, फील्ड यानी कि फील्ड नहीं बोल रही थी। तो फील्ड जब हमने इसको चेक किया तो इसमें एक हीटिंग ऑटो कट लगा हुआ होता है। तो मैं अभी आगे आपको दिखाता हूँ हीटिंग ऑटो कट को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं अभी आपको दिखाऊंगा जो हीटिंग ऑटो कट है, जिसको हम थर्मोस्टेट भी बोल सकते हैं, लेकिन हीटिंग ऑटो कट है ये यहाँ पे आपको दिख रहा है। यहीं से हमने इसको बाहर खींच लिया है और इसका ये वायर था थिम्बल में से निकल गया था। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें एक टुकड़ा लगाकर और इस पर अच्छे से टाइट करके या फिर इसमें सोल्डिंग करके अच्छे से और फिर इस पर टैप करके वापस वैसे ही लगा देंगे जैसे हमने इसको निकाला था। यहाँ से इस तरीके से हमने निकाला था, इजीली ये लग गया है। और आप देख सकते हैं ये वाइंडिंग के टच होता है और इसमें क्या है कि इस तरीके से ये लगा हुआ था और हमने क्या है कि इसका वायर थोड़ा बड़ा करके इसमें लगा दिया है और फिर इसके ऊपर टेप कर दी है। अब हमारा जो ये है बोलने लग गया है और हम, हमने जब इसको चेक किया तो ये ओके है। और अब आप इसको देखें किस तरीके से ये फिट होगा। तो फ्रेंड्स, जैसे हमने खोला था इस तरीके से इसका ढक्कन लगा के थोड़ा प्रेस करना होता है और इजी इजीली लग जाता है। और यहाँ पर आप इसका देखें, इसके वायर आप लगा लें, जो नीले वाले तार थे वो हमने लगा लिए हैं। और एक तार क्या है कि एक साइड से इसमें कट का निशान है, वहाँ से निकालने होते हैं। और उसके बाद आपको इसमें रबड़ का एक गुटका और इस तरीके से पैक करना होता है जैसे हमने पहले इसको खोला था। और इसमें चार पेच होते हैं, उन पेचों को हम कस देंगे बराबर और इनके जो लॉक हैं उनको लगा देंगे अच्छे से। आप यहाँ देख सकते हैं पेच हम कस, कस रहे हैं यहाँ पर और इसके जो लॉक हैं उनको भी लगा देंगे। अब ये हमारा ओके हो गया है। अब हमने जैसे इसको खोला था वैसे ही हम इसको सेट करेंगे। और इसके वायर वगैरह का ध्यान रखें, वायर वगैरह को साइड से निकाल लें। आगे एक वायर आ रहा है, इसको हम साइड में करेंगे और इस तरीके से जैसे हमने इसको निकाला था उस तरीके से इसको फिट कर देंगे। और इसके बाद इसके पेच वगैरह कसेंगे और पेच कसने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं ये फिट हो जाएगा। आप यहाँ देख सकते हैं। और इसमें क्या है कि इसका जो आ, मतलब ये वायर वाला जो एक्टेक्शन है जिससे इसकी वायर अंदर बाहर जाती है, तो इसका आप विशेष ध्यान रखें। अगर आपने इसकी सेटिंग छेड़ दी तो ये क्या है कि वापस से सेट नहीं बैठता है, तो इसको केयरफुली आप लगाएं। और यहाँ पर आप देखें ये हमने बैठा दिया है और लगभग ये हमारा बिल्कुल एग्जैक्ट बैठ गया है। और इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके जो स्प्रिंग वाला सिस्टम है, पहले मतलब जिसको वायर वाला सिस्टम है उसको लगाएंगे। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है किस तरीके से हमने खोला था और किस तरीके से हम इसको लगा रहे हैं। तो यहाँ पर इस तरीके से आपको लगा देना है ये, और इसके जो लॉक है वो अंदर इस साइड में बैठ जाएगा। और फिर आप इसको देख लें एक बार चेक करके, बिल्कुल ओके ये हो जाएगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें जो हमने पेच खोले थे इन पेचों को कस देंगे।
यहाँ पर पेच है लगा हुआ है, एक साइड में लगा हुआ है और भी कई सारे पेच हैं, सबको हम क्या कहें लगा देंगे। जहाँ जहाँ से हमने पेच खोले हैं उसका ज़रूर ध्यान रखें, क्योंकि इसमें लूजिंग नहीं छोड़नी है बिल्कुल भी आपको। और ऊपर ये स्प्रिंग वाला पेच है ये भी लगा देंगे। और इसके बाद हम क्या करेंगे, इसकी पी पीसीबी जो है इसको भी फिक्स कर देंगे जहाँ से हमने इसको खोला था। तो आप यहाँ देख सकते हैं पीसीबी भी हमने इसकी कस दी है और इसके जो पेच हैं वो भी हमने लगा दिए हैं। अब हम इसका स्विच लगाएंगे। तो फ्रेंड्स आप इसका स्विच लगा सकते हैं और ये स्विच क्या है कि ये सही भी हो जाते हैं, क्योंकि कई बार ऐसा होता है इसके अंदर डस्ट वगैरह चली जाती है, तो आप इसको थोड़ा खोल कर और पेट्रोल से साफ़ करके चला सकते हैं। और इसके जो दो वायर हैं उनको हम लगा देंगे जैसे हमने इसको हटाए थे। दोस्तों पीसीबी अगर ख़राब हो जाती है तो आप इसको डायरेक्ट करके चेक कर सकते हैं और डायरेक्ट चला सकते हैं, लेकिन यह क्या है कंट्रोल नहीं हो पाएगा। तो जैसे हमने इसके और पार्ट्स खोले थे वैसे ही हम इनको लगाएंगे। आप यहाँ देखें इनकी जो जाली वगैरह है इनको सबको अच्छे से साफ़ करके फिर वापस से लगाएं। आप यहाँ देख सकते हैं। अभी हम इसको चेक करेंगे और आप यहाँ देखें हम चेक कर रहे हैं इसको। तो ये चेक हमने कर लिया है और इसकी आवाज़ मतलब ये चलने लग गया है और बिल्कुल ओके हो गया है। और आप यहाँ देख सकते हैं जैसे हमने इसके सारे पार्ट्स खोले थे वैसे ही हम इसको लगा देंगे। यहाँ पर इसकी जाली जो थी हमने इसको साफ़ करके दोबारा से इस तरीके से लगा दिया है ताकि ये डस्ट वगैरह इस मोटर के अंदर ना जाए। आप यहाँ देखें। और इसके बाद हम क्या करेंगे, इसका जो ऊपर का ढक्कन है उसको लगाएंगे। फ्रेंड्स बहुत ही इजी है और बहुत ही आसानी से आप इसको खोल सकते हैं। इसमें ज़्यादा कुछ नहीं, पीछे की साइड में कुछ पेच होते हैं। एक बार अंदर से भी आप देख लें, जब इसके कनेक्टर आप हटाएंगे तो इसमें ये जैक होते हैं, जैक आसानी से लग जाएंगे क्योंकि अलग-अलग जैक होते हैं, अलग साइज़ होता है, जो जैक जहाँ का है वहीं पर लगेगा, दूसरी जगह वो नहीं लगेगा। इस तरीके से आपको ये रख देना है और इसको थोड़ा सा प्रेस करेंगे तो ये बैठ जाएगा। अब पीछे की साइड में इसमें कुछ पेच हैं, उनको कस दीजिए और दो पेच इसके ऊपर ढक्कन के पास है, मैं अभी आपको दिखाऊंगा। यहाँ पर ये वाले पेच हैं दोनों साइड में, इन दोनों पेचों को कस दें और जब ये सारे पेच हमारे कस जाएंगे आगे पीछे से तो ये हमारा ओके है। और इसमें डस्ट बैग आप लगाएंगे तभी इसका ढक्कन अच्छे से बंद होगा। अभी मैं आपको इसको एक बार चला कर दिखाता हूँ और ये हमारा vacuum cleaner है जो बिल्कुल ओके हो चुका है। आप यहाँ देख सकते हैं चल रहा है। इसको थोड़ा सा तेज़ प्रेस करना होगा हमको।
तो इस तरीके से आप अपने vacuum cleaner को सही कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम आपको इसमें नहीं आने वाली है।
तो फ्रेंड्स, आपने देखा मैंने आपको इस vacuum cleaner को सही करके बताया। अगर इसके अलावा कोई भी आपका सवाल हो तो आप हमें बेझिझक कमेंट कर सकते हैं, हम उसका जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे और इसी तरह की नॉलेज वाली वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं। मिलेंगे आपसे फिर किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।